अनादिकाल से भारतवर्ष के गौरवमई द्यहास, धर्ब और संस्कृति में सेहिक को सर्वोच स्थान मिला है सिहस कंधाधी रुढाम, तिर्भुवन मखिलम, तेजसा, अर्थात तीन लोग को तेज से भरने वाली मा दुर्गा, स्वयम सिह के कंधे पर सवार रहती है म्रगाणा म्रगेंद्रोहम तो गीता में श्री कृष्ण स्वयम को म्रिगराज कहते है वहीं बुद्ध और महावीर की वाणी को सिम्हाद यानि सिह की दहाल कहा गया है भारत वष्ण के राजा महराजाओं ने वनराज की शक्ती को श्रेष्ठ मानते हुए अपने आसन को सिहासन की संग्या दी स्वतंतरता के बाद गणतंतर भारत ने भी चक्रवर्ती समराट अशोग द्वारा बनाए गए सिह स्तंभ को राश्ट्रिय चिन्ह प्रतिष्ठित किया प्रकृति के ऐसे अद्भुत स्रजन ने अनेक लोगों को आकशित किया पर इन में से सिर्फ कुछ व्यक्ते तो ऐसे हुए जो सिह को अपने परिवार के समान प्रेम करते हैं साथ ही उनके संरक्षण और संवर्धन के लिए कई वर्षों से कड़ी मेहनत कर रहे हैं सिह प्रकृति की एक अद्वितिय रजना है सिह के शेष्ठ आवास यानि गीर के आंगन में बैठ तीन दशक के हर लमहे को याद करते हुए परिमल नथवानी उन्ही पगडंडियों पर चल रहे हैं जहां कभी एक नौजवान बिन साधन भी म्रिगराज के सनेह में खिचा चला आता था आज मानू समय चक्र स्वयम पिछले 35 साल का इसमरण कर रहा है और परिमल नथवानी के माध्यम से हमारे सामने पूरे दौर का एक एक पल पुनह जीवित हो रहा है मैं फॉस्ट लव इस गिर तो मैं हमेश के लिए यहां आता रहा हूँ और एक रिचाज होके मैं जाता हूँ यहां से सुविदा तो कुछ नहीं थी ना पैसा भी था मेरे पास इतना मैं बस में आया हूँ ट्रेन में आया हूँ टेक्सी में आया हूँ सी सदन में मैं रहता था जिसका किराया था वो दस रुपिया था और खाने की जो थाली थी वो पांच रुपिया की थी आज भी गेर में सिह दर्शन, परिमल नत्वाणी में नई शक्ती का संचार कर देते हैं और इसी के साथ उन्हें शुरुवाती दिनों के किस्से याद आने लगते हैं मोहन भाई डोडिया, उसको लोग सत्रुगन सिना कहते थे, पहले से भी मैं आता हूँ बट उन्होंने मुझे ज्यादा लगा दिया लायन के लिए तो वो एक थे एक लिंबाचिया भाई थे जो नाकवा पर बैठते थे एक लगता था कि मैं एक फैमिली के साथ मैं बैठा हूँ उनके साथ और यहां आने का लॉंडरी कराना उतना सब पैसा नहीं था तो मैं सी सदन में कपड़ा दो के फिर प्रेस कराने के लिए मैं देती ट्रक और लोकेशन पार्टी जितनी होती थी उस टेम पर टेलीफोन भी नहीं था दूसरी अवैबिलिटी भी नहीं थी तो जाते थे और वो ट्रेकर के साथ गुमते गुमते फिर हम लोग आते थे फिर 11 बजे तक इनका रूटीन काम हो जाता था और मेरा काम हो जाता असी देखने का और वाई लाइफ को देखने का दोनों चीज मुझे अच्छी लगती थी जब जब मैं काम से निकल के आता हूँ यहां पर तो यहीं लगता है कि मैं स्वर्ग में आ गया हूँ गीर वनक्षेतर से गुजरने वाली टेनों से अक्सर ऐसे हादसे होते हैं जिन से सिहों की या तो मृत्यू हो जाती है या फिर वो घायल हो जाते हैं परिमल नथवाणी ने बार बार ये गंभीर मुद्दा गुजराच सरकार और केंद्र सरकार के सामने रखा ताकि मुल्यवान सिहों को बचाया जा सके गीर में सासन रेलवे स्टेशन पर बैठ परिमल नथवाणी उन्हीं पुरानी यादों में खोई हुए है तो आज भी मुझे एक लगता है कि इतने प्रयास के बाद भी ट्रेक पे लायन हा जाना तो भव एक बात हो रही है और मैं उस जमाने की बात करता हूं कि जब कोल्सा वाला एंजिन चलता था डिजल भी नहीं था तब तो मैंने ये देखा है कि पूरी ट्रें निचे उतर जात तो ट्रेन को लेट होते हुए भी मैंने देखा है तीन-तीन घंड़ा वो ट्रेन रुख जाती थी परिमल नत्वाणी ने न केवल सासंगीर को विश्व में पहचान दिलाई बलकि दशकों में बने हर रिष्टे को फिर्दै से निभाया यही वज़े है कि सिह सामराजी के विस्तार का गवाह रहा हर आदमी परिमल नत्वाणी का आदर और सत्कार करता है परिमल नत्वाणी सिर्फ सिह दर्शन के साथ रोमान्चित होकर नहीं रुके बलकि उन्होंने मिर्गराज परिवार को गीर के आचल में हर संकट से बचानी के लिए अनीकों भगिरत प्रयास किये है खुले कुओं से सिह को बचाने का कारे हो या फिर सिहों के लिए अत्याधुनिक अस्पताल बनाने का कारे हो सिह सनरक्षण के लिए परिमल नथवानी हमेशा समर्पित रहेंगे देखिए बच्चे गिर जाते थे और सिह भी रात को जो है इसको बोलते हैं हुकते अभी दिन में सीधे चलते हैं रात को हुकते जैसे उपर देखके जाते थे और नीचे गिर जाने का पूँकि लेवल एकदम सेम था तो कभी उनको मालूम नहीं पड़ता था बच्चे ही नहीं गिर जाते थे सीधे और टेक्नोलोजी भी नहीं थी तो हमने रिलाइंस के माधियम से और हमारे एंजियो के माधियम पर हमने एक अभ्यान लिया कि सीधे गिरना नहीं चाहिए बच्चा गिरना नहीं चाहिए तो हमने कम से कम 2,000 जादा हमने वैल को बनाया तो बहुत स्ट्रॉंग हमने वो बनाया था कि दूर से भी आये तो उस बीच में गिरे नहीं जाएंगे तो वो आज भी अवेलेबल है इस तार इस एरिया में पहले बहुत डॉक्टर्स भी नहीं थे लायन के लिए अब तो कुछ-कुछ सुविदा अच्छी हो गई है और मैं अभी वद्दन करूंगा हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने जो आज तक ये सुविदा बढ़ाने के लिए काम किया है तो लायन इस अप्राइड ओफ इंडिया नहीं देखिए हम तो हमेशा लायन के लिए जो करें वो कम है हम जैसे अपने घर में अपने बच्चे को देखते हैं फैमिली को देखते हैं तो ये मेरी लिए एक फैमिली है तो मैं देखता हूँ इसको के अभी इतने वेल है तो हम तीन हजार वेल और शुरू करने वाले हैं और स्पेशल हॉस्पिटल आईसी यू के साथ और डॉक्टर्स भी हम लाएंगे हॉस्पिटल भी बनाएंगे जैसे जाम बाड़ा है दूसरी जगा है धारी है तो ये हॉस्पिटल हम बनाने वाले हैं शताब्दियों पहले सिहनेगीर में पहला कदम रखा वन की प्रकृति और निवासियों के वेवहार का असर शेर पर भी पढ़ा जिससे उनके शरीर और आचरण में कई बदलाव आये परनाम सुरूप हजारों साल पहले अफ्रीका की जिस भूमी से सिह समुह अलग हुए थे आज दोनों नसलों में कई अंतर आ चुके हैं आज गेर के बलिष्ठ राजा के पीछे चलते हुए परमलनत्वानी का सीना गर्व से चौड़ा हो रहा है इस अनोखे लगाव के साथ साथ परमलनत्वानी का गेर और सिह पर किया गया अध्यान उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक गेर लायान प्राइड अफ गुजरात को पढ़ कर पता चलता है यह तो मेरा जो इतना एक्सपिरेंस रहा और मैंने जो काम किया उसके उपर मैंने यह किताब निखलने की कोशिस की टाइमस ओफ इंडिया को लेके साथ में कुछ भी करेंगे तो पबलिक तक जाना चाहिए और वर्ल्ड में जाना चाहिए और बहुत लोगों ने मेरे को सपोर्ड भी किया और यह मैंने बुक बनाई भारतिय संसद के उपरी सदन के सदस्य और विश्व के सबसे सफल बिजनिस घराने में बड़ी जिम्मेदारी का सफलता पूर्वक निर्वाहन करनी के बावजूद पर्मल नत्वानी आज भी गेर निवासियों से सादगी सरलता से मिलते हैं जादा उर्जा और जोश से सिह कल्यान के लिए समर्पित रहते हैं ऐसा अनमोल व्यक्तित्व अपने बीच पाकर हर कोई उनका आभारी बन जाता है यहां पेला टाइगर प्रोजेक्ट अधो जो एक यहां कोई नहीं क्याल नोदो के लाइन प्रोजेक्ट थाई एपि यह एसेटिक लाइन चेन वर्ल्ड माँ अपने एक जग्या उपर इगे इना दी जे एक प्रिसाइटे जे मेनत करी सहसाद में वबलवात करी इना पजी आपड़ तुरिजम ने लिदे यहां आपड़े एक लाइन प्रोजेक्ट आई हो एक खरेखर आउ यक्तित्व आव इस रड़ता आटला महान तान अपद साथे हो इब बुरलब छे शीह साथे तो साथे तो साहिब नो जो प्रेम प्रकुर्द प्रेमी तरीके तो साहिब भ वाले प्रोटेक्शन माटे हमने पूरो साहिव गए पोछे हमारा रेश्ट्यू सेंटर माटे हमने पूरो साहिव गए पोछे नवाब के समय में गिनती करने पर जो सिह संख्या केवल 20 थी वो म्रिग राज आज 700 का आंकड़ा पार कर गुजरात के कई इलाकों में फैल चु नौतियों का व्यवहारिक और व्यवस्थित समाधान बता रहे हैं यह हिरन है और ऐसे सारे मिलना चाहिए भी जैसे आपने देखा सताधर तक भी आ गये थे चोटिला तक आ गये थे और जगा मिलेगी तो उसका ग्रोथ यहीं होगा मजबूत मुस्तैद शरीर, तीक्षन आखें, बेदाग फर और निडर सीरत के साथ एक बार में शिकार का कलेजा भाड़ देने वाले जंगल के राजा से को जब कोई इनसान पहली बार बहुत पास से देखता है तो भैरो मांच चरम पर पहुँच जाता है आज परिमल नत्वानी गेर में आकर युवा अवस्था के उसी च्छन को याद कर रहे हैं तीन चार बच्चे थे और पूर एक फैमिली थी और हम मैंने जब देखा तो मैं इतना डर गया था क्योंकि बहुत नजदी के हम लोग पहुच गए थे मोहन भाई के साथ और चोटे-चोटे बच्चे थे पूरे खून से पड़े हुए थे क्योंकि किलिंग करने के बाद उनका जो फेस होता है मेरे को देखके लाइन एकदम पीछे आ गए पड़ वो मोहन भाई जो थे उसने बोला कि अभी तो बेक पे जाओ पीछे दोड़ के मत जाओ तो मैं धीरे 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 पीछे गया पड़ वो वहीं पे खड़े रहे थे ये जो मोमेंट है न वो मेरी लाइफ में सबसे बड़ा एक मेमरी है एक कहावत है गीर में जहां मालधारी है वहां सिह है इंसान और सिह के आपसी सामन जसे का ऐसा आदश पूरे विश में और कहीं देखने को नहीं मिलता है परमल नत्वानी के मताबिक ट्रैकर और मालधारी वो दो शक्तियां है जिनके कारण गीर में सिह सामराज फल भूल रहा है लाइन और नैस्डा वाले जो मालधारी है वो एक नीड है तो लाइन और मालधारी और उनके बच्चे वो छोटे उदर घुमते हैं खेलते हैं और लाइन उदर से निकल जाता है ऐसे कहीं पिच्चर्स हैं और ऐसा है नहीं कि मालधारी के उपर लाइन ने कभी एटक किया है ऐसा भी नहीं होता है लाइन कयों कहुँ आ पर जघो किता हैं गला ट्रेकर है वो हार्त है गीर का अगर वो नहीं ए तो कौν देखा यो डॉक्टर भी है, केर टेकर भी है और सब कुछ है परिमल नत्वानी ने सिह और गीर के विकास के लिए अनंत कोशिशें की है परिमल नत्वानी ने गुजरात के एहमदाबाद इंटरनेशनल एरपोर्ट पर गीर और सिह की एक सुन्दर गैलरी का निर्मान भी करवाया है मैंने यह सोचा कि एरपोर्ट पर बहुत लोग आते हैं और जाते हैं तो वो अपने को इसका मार्केटिंग करना चाहिए और लोगों को भी दिखाना चाहिए कि गीर यहां पर है और गुजरात में है और आज की तारीक में भी लाइन के लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट हो रहे हैं जैसे अभी उन्होंने जो डिकलिर किया है भारत सरकार और प्रदान मंत्री ने एशेटिक लाइन के लिए तो मुझे लगता है कि यह प्रोमोशन के बाद आने वाले दस साल में बहुत सारा फंडिंग इदर आने वाला है और फिर लाइन के लिए ही होगा इतिहास में कई ऐसे मौके आए जब सिह ने कदम रख कुछ जगों को गौरव मई बना दिया पर वहां के निवासी इसका महक तो नहीं समझ पाए लेकिन परिमल नत्वानी जैसे काल जई व्यक्तितु ने इसे समझा और गीर में सिह के अस्तितु को बनाए रखकर उनके उज्वल भविश्य के लिए लंबी तपस्या की परणाम सरूप वही गीर आज गुजरात का गौरव है पूरे भारत का गौरव है परणाम सरूप भारत का गौरव है